दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे CCC form कैसे भरते हैं। तो इसके लिए आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करके और आपको वहाँ टाइप करना है student dot NIELIT dot in. इसके बाद जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इसका ये पेज खुल के आ जाएगा कुछ इस तरह का। और यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे पहले वाले ऑप्शन पे तो आपके सामने कुछ इसका ये दूसरा पेज इस तरह खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शन दिए गए होते कि पिछला एग्ज़ाम किस डेट में होगा, किस डेट में एडमिट कार्ड आएगा, रिजल्ट कब आएगा, यह सब आप पढ़ सकते हो। इसको सिंपली हम क्लोज करके और इसको स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करते हुए आगे नीचे बढ़ेंगे, यहाँ लिखा अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इसका एक दूसरा पेज खुल के आ जाएगा इस तरह। और यहाँ पर हमें अगर CCC का ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो सिंपली हम CCC वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे कुछ इस तरह। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये इसका नेक्स्ट पेज खुल करके आ जाएगा। और यहाँ पर नीचे इसको स्क्रॉल करके आपको जाना है और नीचे जाने के बाद आप इसका जो भी डिक्लेरेशन है उसको आपको अच्छे से रीड कर लेना है। उसके बाद इस बॉक्स पे टिक करके आपको I agree and proceed पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये जो इसका फॉर्म है वो खुल करके आ जाएगा। अगर आपने पहले इसके पहले एग्ज़ाम दिया है तो आपको यस पे टिक करके पिछला रोल नंबर भर करके आपको फॉर्म भरना है। यदि आपने पहले एग्ज़ाम नहीं दिया तो आपको नो पे ही टिक रखना है। और नेक्स्ट अगला जो इसका ऑप्शन है उसमें है आवेदक का पूरा नाम। तो दोस्तों यहाँ पर आप आवेदक के पूरे नाम, जहाँ लिखा पूरा नाम, वहाँ आपको सेलेक्ट क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप मिस्टर मिसेज जो भी है आप वो आप ले लीजिए अपने अकॉर्डिंग। लेने के बाद अब आपको यहाँ पर अपना पूरा नाम कैपिटल लेटर में साफ-साफ भर देना है मार्कशीट के अकॉर्डिंग। मार्कशीट के अकॉर्डिंग भरने के बाद इसके बाद नेक्स्ट अगले ऑप्शन पे आप पहुँच जाएंगे जहाँ पर लिखा होता है दोस्तों पेरेंट्स या गार्जियन का नाम। तो जो भी आपके पेरेंट्स या गार्जियन हैं उनका नाम आपको यहाँ पर मार्कशीट के अकॉर्डिंग भर देना है आपको कैपिटल लेटर में। तो यहाँ पर हम गार्जियन का नाम फिल कर देते हैं कुछ इस तरह। मैंने गार्जियन का नाम देखे दोस्तों यहाँ पर लिख दिया है। इसके बाद नेक्स्ट अगले ऑप्शन पे है मदर्स नेम। तो आपका जो भी मदर्स नेम है वो भी आपको अपनी मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपनी मदर्स का नाम फिल कर देना है, वो भी कैपिटल लेटर में आपको भरना है। तो यहाँ पर हम कैपिटल लेटर में मदर्स नेम भर देते हैं। नेक्स्ट अगले ऑप्शन में आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। तो जेंडर आपका मेल फीमेल आपके ऊपर दिए गए इंस्ट्रक्शन के हिसाब से आ जाएगा। नेक्स्ट है डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ लेना है। इसके ग्राफ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जैसे ही तो यहाँ पर देखिए इसका क्रॉप ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पर आपको ईयर पहले सेलेक्ट कर लेना है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ का ईयर क्या है। उसके बाद आपका मंथ क्या है वो ले लेना है। इसके बाद डेट क्या है उस पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी डेट ऑफ बर्थ फिल होकर आ जाएगी। नेक्स्ट अगला ऑप्शन है कैटेगरी का।
तो आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो कैटेगरी आप ले लीजिए, यहाँ पर O B C S C जो भी हैं। फिर नेक्स्ट है आपका व्यवसाय जो है वो आप ले लीजिए। इसके बाद आप दिव्यांग हैं तो यस करिए, अन्यथा आपको नो इस पर रहने दीजिए। नेक्स्ट आगे जब हम बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए दिया है दूरभाष या मोबाइल नंबर स्टडी कोड सहित, वो आपको भरना है। अगर आपको पास फ़ोन नंबर नहीं है तो आप मोबाइल नंबर जो भी है वो आपको यहाँ पर अपना नंबर फिल कर देना है। यहाँ पर हम एक नंबर भर देते हैं दोस्तों, मैंने नंबर भर दिया है। तो नंबर को हम हाइट रखते हैं फ्रेंड्स अपनी डिटेल को, क्योंकि डिटेल शो करना अलाउ नहीं होता है तो इसको हम हाइड करते हैं। आप अपने हिसाब से अपनी अकॉर्डिंग आप अपना डेट, अपना जो भी डिटेल है वो फिल कर दीजिए। नेक्स्ट आगे अपना ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी आपकी है वो ईमेल आईडी आपको भर देना है। अपनी ईमेल आईडी आप भर दीजिए स्मॉल लेटर में। इसके बाद ईमेल आईडी लिखने के बाद जैसे ही आप आगे नेक्स्ट ऑप्शन पे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल आपकी एड्रेस की जो भी है वो आपको भरना है। पहले ऑप्शन में आप अपने विलेज का नाम भर देंगे। नेक्स्ट दूसरे ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको अपने पोस्ट का नाम भरना है, नहीं जो भी आपका पोस्ट है वो आपको फिल कर देना है। पोस्ट फिल करने के बाद फिर आपको तीसरे ऑप्शन पे अपना डिस्ट्रिक्ट, यानी जो अभी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट को आपको फिल कर देना है। तो यहाँ पर हम अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पर फिल कर देते हैं। डिस्ट्रिक्ट फिल करने के बाद नेक्स्ट अगला ऑप्शन आ जाता है सिटी। सिटी में भी आपको अपनी सिटी ले लेना है। इसके बाद यहाँ पर पिन कोड नंबर भर करके और नेक्स्ट अगला ऑप्शन है क्वालिफिकेशन का, यहाँ पर आप ट्वेल्थ ले लीजिए, जिस ईयर में पास है वो ले लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हुए यदि आप इंस्टीट्यूट के थ्रू भर रहे हैं फॉर्म तो आप इंस्टीट्यूट को ले लीजिए, अन्यथा आप डायरेक्ट भर सकते हो। और यहाँ पर आपको फर्स्ट ट्रिपल सी लेना है, इसकी पाँच सौ नब्बे रुपया फ़ीस है फ्रेंड्स, वो आपको फिल करनी होती है अपने अकाउंट से। यहाँ आपको स्टेट यूपी ले लेना है और सेकेंड फर्स्ट एग्जाम सेंटर ले लेना है। इसके बाद यहाँ पर स्टेट यूपी ले लेना है। लेने के बाद चूज़ करना है आपको सेकंड एग्जाम सेंटर, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ले लीजिए इसमें। फिर दोस्तों अपना आधार नंबर आपको भर देना है। यहाँ पर हम अपना आधार नंबर फिल कर देते हैं। इसके बाद है चूज़ your photo, यहाँ पर आपको फ़ोटो लेना है और वो फ़ोटो आपका 20 के बी से 50 के बी के अंदर होना चाहिए। रेजुलेशन आपका 300 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये फ़ोटो हमने ले लिया है फ्रेंड्स। फ़ोटो लेने के बाद दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो फ्रेंड्स यदि आपको फ़ोटो और सिग्नेचर और थंब आपको अगर ये बनाना नहीं आता है तो आप कमेंट करके हमें बताएं। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि फ़ोटो और सिग्नेचर के लिए कैसे इसमें 20 के बी की सिग्नेचर और फ़ोटो और थंब बनाते हैं। तो यहाँ से हम सिग्नेचर ले लेते हैं और अपना जो भी थंब है वो लेफ़्ट हैंड का थंब आपका होना चाहिए, वो ले लेना है इसको।
लेने के बाद आगे जैसे ही बढ़ेंगे तो नेक्स्ट ऑप्शन आ जाता है कैप्चा। जो कैप्चा कोड में जो नंबर दिया गया है, इस नंबर को आपको देख करके साफ साफ भर देना है। इस बॉक्स में, इसके नीचे लिखा हुआ जो बॉक्स है तो इसमें आपको नंबर भर देना। तो यहाँ पर जो भी नंबर दिया है हम उसको भर लेते हैं कुछ इस तरह। नंबर भरने के बाद नीचे डिक्लेरेशन आपको पढ़ने के बाद टिक करने के बाद इसको आपको I proceed पर क्लिक कर देना, I agree पर। जैसे क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म देखिए भर करके आ गया फिल होके। अब यहाँ पर आपको अपनी पूरी कंप्लीट डिटेल अच्छे से देख लेना है। और ये हमारा रोल नंबर यानी एप्लीकेशन नंबर है, एल यू ट्रिपल सी करके कुछ ये नंबर आ गया है। और यहाँ पर होता है कि एप्लीकेशन डेट ऑफ टाइम, यानी किस समय आपने इस एप्लीकेशन को फिल किया है, वो डेट और टाइम यहाँ पर लिखा है सिंपली। इसके बाद नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना पूरी डिटेल अपनी कंप्लीट देख लेना है। और चेक करने के बाद नेक्स्ट आगे इसको जैसे हम स्क्रॉल करेंगे और इसको यहाँ से हम प्रिंट कर सकते हैं कंट्रोल पी से। कंट्रोल पी कर दिया, देखिए प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आ गया और यहाँ से जैसे प्रिंट करेंगे तो ये पेज हमारे पास प्रिंट होके आ जाएगा। इसके बाद नीचे लिखा है फाइनल सबमिट। फाइनल सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इसका दूसरा पेज खुल जाएगा कुछ इस तरह। और खुलने के बाद यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बताया गया है कि फ़ीस पेमेंट करने के लिए क्या इंस्ट्रक्शन है। तो यहाँ पे देखो लिखा है ऑनलाइन। ऑनलाइन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसके बाद देखिए नीचे आ गया है पे ऑनलाइन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फ़ीस पेमेंट का जो ऑप्शन है वो आपके सामने आ जाएगा। तो इस तरह खुल के आ गया है ऑप्शन। और यहाँ पे देखिए लिखा है पेमेंट आपको किस माध्यम से करना है, नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या क्यूआर कोड से करना है या यूपीआई द्वारा करना है। तो इसमें से जिस माध्यम से आपको पेमेंट करना है उस पर आपको क्लिक कर देना है। मैंने क्यूआर कोड पे क्लिक कर दिया है और यहाँ से ये क्यूआर कोड ले लिया और अपना क्यूआर कोड मैंने यहाँ से स्कैन किया है। स्कैन करने के बाद पाँच सौ नब्बे रुपया इसकी जो फ़ीस है वो आपको अपने अकाउंट से पे करनी होती है। मैंने पे कर दिया फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए योर पेमेंट सक्सेसफुल लिख के आ गया है और योर फॉर्म आपका सक्सेसफुल कंप्लीट, ये फॉर्म पूरा कंप्लीट हो गया है। कंप्लीट होने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको प्रिंट कर लेंगे। प्रिंट करने के बाद इसको हम अपने पास रख लेंगे। तो प्रिंट करने के लिए सिंपली इसके प्रिंट का जो आइकन देखिए बना हुआ है राइट हैंड में, इस आइकन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने प्रिंट का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और यहाँ से इसको हम प्रिंट कर सके रख सकते हैं। इसको मैंने प्रिंट पे क्लिक कर दिया तो ये पेज हमारा प्रिंट हो गया है।
दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। जय हिंद। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।